हेलो फ्रेंड्स, NK Process Iskill में आपका स्वागत है आज हम बेड़ सुइच का कनेक्शन करने वाले हैं तो सबसे पहले इस होल्डर का कनेक्शन कर लेते हैं और यह हमारे पास वायर है, आप कितना भी बड़ा वायर ले सकते हैं हमारे पास वायर है, तो इसी वायर से आज हम बेड़ सुइच का कनेक्शन करेंगे तो सबसे पहले हम इस होल्डर को लगा लेते हैं और सिसकबर को बंद कर दें अब यह बेड़ सुइच का कनेक्शन करेंगे और इसी होल्डर के वायर में एक कहीं भी कट लगा करके और बेड़ सुइच का कनेक्शन कर देंगे तो यहाँ पर हमारा कट लगा हुआ है तो अब इसी में हम बेड़ स्वीच का कनेक्शन कर देंगे तो बेड़ स्वीच खोल लेते हैं तो एक वायर को उपर वाले टर्मिनल में लगा देंगे और एक वायर विड़ स्वीच के नीचे वाले टर्मिनल में लगा देंगे अब यस बेड़ स्वीच कर देंगे को बंद कर लेंगे बेड़ स्वीच के कबर को बंद कर देते हैं अब यस बेड़ स्वीच कर देते हैं वाले टर्मिनल में लेक वाले वाले टर्मिनल कर देंगे कि हमारा बेड़ स्विच लगके तैयार हो गया है अब एक तरफ टूपिन पलग लगा लेते हैं कि अज़ स्विच लगा लेते हैं अब यह हमारा बिड़ स्विच लगके कंप्लीट हो गया है अब दोस्तों हम आप लोग को टेस्टिंग करके दिखा लेते हैं तो यह हमारे पास एक बोड़ है उसके बाद इस टूपिन पलक को इस बोड़ में लगा करके अब हम चेक करेंगे तो हमारे पास एक गोला है यह लेडी बल्ब को हम इसमें लगाएंगे उसके बाद इस बटन को ओन किया अब इसको ओफ किया ओफ हो गया देखिए दोस्तों ऐसे हमारा बेड़ स्विच बनके रेडी हो गया दोस्तों आप देख सकते हैं अब खर बाद रहें अबनके बाद बाद दोस्तों आप और डेख सकते हैं